नमस्कार मैं हूं नेहा वर्माप देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेस पर खास ख़गरी दस रुपे का नोट दिखाकर बच्ची के साथ बलतकार किया गया आरोपी फरहार उत्तर परदेश के अलिगड़ में धाई साल की बच्ची की हत्या का मामला भी ठंडा भी नहीं पड़ा था कि इसी शहर में वलतकार की गटना ने संसनी फैला दी है एक हैवान ने चार साल की मासूम बच्ची को दस रुपे का नोट दिखाकर अपनी हवस का शिकार बना लिया इस रिपोर्ट के मताबिक दिल को जचकोर कर रख देने वाली यह वार्दा शुकरवार की रात अलिगड़ के जाकीर नगर इलाके में हुई आरोपी महस दस रुपे का नोट दिखाकर बच्ची को बहला फुसला कर एक कांस्थान पर ले गया और फिर उसने उसके साथ दुशकरम किया बाद में जब लड़की को उसके परिवार के सदस्यों ने गंबीर हालत में पाया तब उन्हें बच्ची के साथ हुए इस खोपनाफ वार्दात की जानकारी भी फिलाल बच्ची को दीन दयाल अस्पताल में भरती करवाया गया है इस मामले में केस दर्ज कर लिया गया है और आगे की जान जारी है पुलिस अदिकारी ने बताया कि आरोपे की पहचान हो गई है और वह फरार है लेकिन जल्द ही उसे गिरफतार कर लिया जाएगा इससे पहले अलिगड में ही दो जून को धाई साल के एक बच्ची का शव शत्विशक्त हालत में कच्रे के धेर में बरामत हुआ था उसकी गरदन के आसपास चोट के निशान थे और उसकी आँखे निकाल ली गई थी बाद में पता चला कि आरोपियों ने बच्ची की हत्या इसलिए कर दी थी क्योंकि उसके पीता ने 10 हजार उपे उधार लिये थे पैसे वापस नहीं कर पाया था और आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया लेकिन इस घटना के कारण देश भर में आप्रोश देखने को मिला था